हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि एक महीने में कैसे करें एग्जाम की तैयारी, क्योंकि अब आपके एग्जाम में एक महीने से भी कम समय है, ये मानकर चलिए, क्योंकि 14 नवंबर आज हो चुका है और 14 दिसंबर को आपका एग्जाम होने वाला है। 30 दिन से भी कम दिन आप लोगों के पास बचे हैं। अब इन दिनों में आप लोगों को क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इन सब पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब सबसे पहले आपको घबराना नहीं है कि आप मन में घबरा रहे हैं कि अब तो एक महीना ही बचा हुआ है, अब क्या पढ़ पाएंगे, अब कैसे एग्जाम पास कर पाएंगे। ऐसे विचार अपने दिमाग में नहीं ले आने हैं। आपको ये सोचना है कि अभी मेरे पास एक महीना है और इस एक महीने में हम वो सब कुछ पढ़ लेंगे जो एग्जाम के लिए ज़रूरी है। ये आपको सबसे पहले अपने दिमाग में बिठा लेना है, घबराना तो बिल्कुल ही नहीं है। अब इन एक महीने में आपको क्या-क्या पढ़ना है, जैसे आप पेपर फर्स्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, 5 सब्जेक्ट आपके आते हैं, ये सभी आपको पता है और मैं पहले बता भी चुकी हूँ। सीडीपी है, ईवीएस है, मैथ है और आपकी एक लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड। अब इसके पहले आप इतना तो पढ़ ही चुके होंगे, यानी सिलेबस तो आपका लगभग कंप्लीट होने वाला होगा यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो इतना आपने कंप्लीट कर लिया होगा। और यदि आप किसी के चैनल से जुड़े हुए हैं या कहीं कोचिंग कर रहे हैं या आपने कोई कोर्स खरीदा है, तब भी आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका होगा और आपकी अब प्रैक्टिस चल रही होगी। अब यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो अब आप प्रैक्टिस कीजिएगा इन 30 दिनों में, क्योंकि प्रैक्टिस करना बहुत आवश्यक है। सीडीपी की, ईवीएस की, इन सभी की प्रैक्टिस आपको करनी है। मैथ की तो प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड में आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि इसमें जो है पैसेज आते हैं और आप पैसेज से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो वो नंबर आपको आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। और 15 नंबर आपका पेडागोजी का होता है, 15 आपके पैसेज से पूछे जाते हैं, तो उनमें आपको इतनी समस्या नहीं होती। लेकिन जो सीडीपी, ईवीएस और मैथ होता है, इनमें समस्या होती है। तो अब 30 दिन में आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। और यदि आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर पढ़ लीजिए। कैसे भी करके आप समय निकालिए और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर पढ़िए।
क्योंकि आपको पिछले वर्षों से कई प्रश्न इस बार भी देखने को मिलेंगे और हर बार पूछे जाते हैं। यदि आप प्रीवियस ईयर के सभी पेपर देख चुके हैं तो आपको पता होगा कि पिछले वर्षों से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। और प्रैक्टिस तो बहुत ही आवश्यक है। अब कुछ टॉपिक ऐसे होंगे जो आपको कठिन लग रहे होंगे। सीडीपी में, ईवीएस में उनका रिवीजन कर लीजिए, उनको पढ़ लीजिए, क्योंकि जो कठिन होता है वो इम्पोर्टेंट ज़रूर होता है और उससे प्रश्न ज़रूर पूछा जाता है। तो उसे आप समझ लीजिए, पढ़ लीजिए, अभी आपके पास समय है। अब यदि आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो आपको पता ही है कि ईवीएस को मैं हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स से पढ़ा चुकी हूँ। क्लास फोर्थ और फिफ्थ के मैंने ईवीएस की जो एनसीईआरटी की बुक चलती है उस, उसके नोट्स बनाए थे और नोट्स से मैंने कंप्लीट आप लोगों को पढ़ा दिया है, प्लेलिस्ट बना दी है, वहाँ पर आप सभी वीडियो एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। कुल 21 वीडियो है और छोटी-छोटी वीडियो है, क्योंकि मैंने शॉर्ट नोट्स से पढ़ाया है, जो पूछा जाता है वही मैंने उन नोट्स में लिखा है, तो आप लोग वो सभी वीडियो देख सकते हैं। प्लेलिस्ट पर जाइए, प्लेलिस्ट खोलिए और पूरी प्लेलिस्ट आप दो या तीन दिन में देख सकते हैं। और क्लास थर्ड की बुक अपडेट हो गई है, ये आपको भी पता है, और उस अपडेटेड बुक में कई टॉपिक नए जुड़ गए हैं, तो आपको उन सबसे भी पढ़ना है। तो जल्द ही आपको मैं क्लास थर्ड की ईवीएस की एनसीईआरटी की जो बुक है उसकी समरी मैं पढ़ाने वाली हूँ और आपको जल्द ही वीडियो मिल जाएगी। एक या दो दिन में आपको वीडियो मिल जाएगी। ईवीएस की जो क्लास थर्ड की बुक है उसमें चार यूनिट हैं और प्रत्येक यूनिट में तीन तीन चैप्टर हैं, तो कुल चार वीडियो आपकी आएंगी, यानी एक वीडियो में मैं तीन चैप्टर कंप्लीट करवा दूंगी और चार वीडियो में आपका क्लास थर्ड में कंप्लीट पढ़ा दूंगी। और इसका मैंने नोट्स नहीं बनाया है क्योंकि समय कम है, तो सीधा एनसीईआरटी की बुक से मैं क्लास थर्ड को पढ़ाऊंगी। ये तो ईवीएस की बात हो गई, और ईवीएस के सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं पढ़ा चुकी हूँ। प्लेलिस्ट पर जाइए, चेक कीजिए, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें मैंने ऑफलाइन वाले 2011 से लेकर 24 तक, यानी 7 जुलाई वाले पेपर तक मैंने सॉल्व करवा दिया है, तो आप लोग ये सभी क्वेश्चन देख सकते हैं। तो ये ईवीएस की बात हो गई पेपर फर्स्ट के लिए। सीडीपी के मैंने प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन पढ़ा दिए हैं, पेपर फर्स्ट के भी, पेपर सेकंड के भी। पेपर सेकंड मैंने जनवरी 2024 तक ही पढ़ा पाया है, मुझे पेपर नहीं मिल पाया इसलिए मैंने 7 जुलाई वाले पेपर को सॉल्व नहीं करवा पाया। लेकिन पेपर फर्स्ट मैंने 2011 से शुरुआत की थी और 7 जुलाई वाले पेपर तक मैंने कंप्लीट पढ़ा दिया है, तो इसकी भी प्लेलिस्ट बना दी है। आप सीडीपी के सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख सकते हैं। इसके अलावा पेपर सेकंड के लिए साइंस मैंने एनसीईआरटी से कंप्लीट पढ़ा दिया और काफ़ी दिन पहले मैंने इसको कंप्लीट पढ़ा दिया था। सिक्स से मैंने शुरुआत की थी, क्लास सिक्स से, और एट्थ की बुक तक मैंने कंप्लीट पढ़ा दिया, एक भी चैप्टर नहीं छोड़ा। और पूरी मैंने प्लेलिस्ट बना दी, वहां पर आप सभी वीडियो एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। और अब मैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा रही हूं और साथ में पेडागॉजी के क्वेश्चन भी करवा रही हूं। यानी प्रत्येक प्रैक्टिस में मैं पंद्रह प्रश्न ले रही हूँ, पंद्रह एनसीईआरटी बेस्ड है और पंद्रह आपके पेडागॉजी के हैं। तो ये वीडियो भी आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि अब समय कम है तो क्या-क्या कैसे कैसे पढ़ लें। तो सीडीपी में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लीजिए, आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पता चल जाएंगे, उनकी प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। कोई भी प्रैक्टिस पेपर आप लोग प्रैक्टिस सेट खरीद सकते हैं, मार्केट में जो उपलब्ध हैं, उन्हें स्वयं से हल कीजिए और फिर उनको जांचिए। पता कीजिए आपके एक प्रैक्टिस में 150 में से कितने नंबर आ रहे हैं। यदि आप 120 या 110 प्रैक्टिस में ला रहे हैं तो एग्जाम में आप इससे कम ही नंबर ला पाएंगे, क्योंकि पिछली बार का आप रिजल्ट देख चुके हैं, बहुत ही कम लोग पास हुए थे। तो आपको एग्जाम को इतना आसानी से नहीं लेना है कि बहुत ही सरल एग्जाम है, आप एक ही बार में क्लियर कर लेंगे, ऐसा दिमाग में मत सोचिए। अगर इतना ही सरल होता तो इतने कम प्रतिशत लोग पास ना होते। तो आपको थोड़ा सीरियसली लेना है एग्जाम को, और अभी समय है, अभी आपके पास उनतीस दिन तो है ही। आप प्रत्येक सब्जेक्ट को लगभग चार दिन दीजिए। चार दिन आप सीडीपी को दीजिए, इन चार दिन में आप सीडीपी ही पढ़िए। उसके बाद चार दिन आप ईवीएस को दीजिए, चार दिन आप मैथ को दीजिए, इसी प्रकार से चार चार दिन आप लैंग्वेज को दीजिए, यानी कुल बीस दिन होते हैं। उसके बाद आपके पास नौ दिन बच जाते हैं। इन नौ दिन में आप जहां पर कमजोर हैं उसे सुधारिए। तो इतना यदि आप कर लेते हैं, 120 नंबर आप आसानी से प्राप्त कर लेंगे। पेपर बहुत ध्यान से पढ़ना है। जब भी एग्जाम हॉल में आप बैठें, पेपर को ध्यान से पढ़िए, जल्दबाजी मत कीजिए कि आपने पेपर ध्यान से क्वेश्चन पढ़ा नहीं और ओ एम आर में गोला भर दिया और आपका गलत हो गया। ध्यान से पढ़िए, समझिए पूछा क्या गया है, विकल्प ध्यान से पढ़िए, उसके बाद ही ओ एम आर में गोले को भरिए। पेपर सेकंड यदि आप देने जा रहे हैं तब भी आपको यही करना है। प्रत्येक सब्जेक्ट को अब चार-चार दिन दीजिए या एक ही दिन में सभी सब्जेक्ट को घंटे में डिवाइड कर लीजिए, यानी कि मुझे दो घंटे सीडीपी पढ़नी है, दो घंटे मुझे मैथ पढ़ना है, दो घंटे मुझे साइंस पढ़नी है, इस तरीके से आप कर सकते हैं।
और एनसीईआरटी जिसने नहीं पढ़ी है, एसएसटी का जो एग्ज़ाम देने वाला है उसे NCERT, geography, polity, history complete पढ़ के जाना है, क्योंकि क्वेश्चन एसएसटी में एनसीईआरटी बेस्ड ही पूछे जाते हैं। जो साइंस जिसका सब्जेक्ट है उसको भी पढ़ के जाना है। अब कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, जरूर कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक शुरुआत भी नहीं की होगी, तो वो लोग क्या करें, प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन पढ़ लें। जो ऑफलाइन वाले पेपर हैं यदि उनके पास ना हो तो मेरे टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं। 2011 से 2024 तक जो 7 जुलाई वाला पेपर हुआ है, यहाँ तक प्रत्येक पेपर को सॉल्व कर लें। यदि आप पेपर फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर फर्स्ट को सॉल्व कर लें, पेपर सेकंड की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर सेकंड को सॉल्व कर लें और क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए किस तरीके से पूछे जाते हैं, तो आप पास हो जाएंगे। ध्यान रखिए, सिर्फ पास होंगे, पास लायक ही नंबर ला पाएंगे। आप ये सोचें कि एक महीने में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ के आप लोग 125 या 120 नंबर ला पाएंगे, तो ये पूरी तरीके से गलत है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि आप अभी एक महीने में पढ़ लेते हैं तो सिर्फ पास लायक नंबर ला पाएंगे। इतना अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि यदि आप सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़कर जा रहे हैं एक महीने में, तो आप सिर्फ पास लायक नंबर ही ला पाएंगे। और जो पहले से तैयारी कर रहा है, जिसने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, एनसीईआरटी पढ़ ली है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी पढ़ लिए हैं और अब वो प्रैक्टिस कर रहा है, तो उसे 125 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता। वो आसानी से इतने नंबर प्राप्त कर लेगा। तो अब इतने दिन बचे हैं और इतने दिनों में आपको इसी तरीके से तैयारी करनी है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि आपने नहीं पढ़े हैं तो पढ़ लीजिए, प्रैक्टिस जरूर करनी है और प्रत्येक सब्जेक्ट को समय दीजिए, या तो दिनों में उनका डिवाइडेशन कर दीजिए कि मुझे 4 दिन सीडीपी पढ़नी है, 4 दिन ईवीएस पढ़ना है, इस तरीके से, या प्रत्येक दिन में आप घंटों में डिवाइड कर सकते हैं और एग्जाम तक आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आप अच्छे से एग्जाम, अच्छे नंबरों से एग्जाम क्लियर कर पाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और धुआंधार साइंस की प्रैक्टिस चल रही है तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और जल्द ही ईवीएस की प्रैक्टिस भी मैं लेके आने वाली हूँ और ईवीएस के साथ जो प्रैक्टिस मैं लाऊंगी ईवीएस की, उसमें एनसीईआरटी बेस्ड और पेडागॉजी दोनों साथ में लेकर आऊंगी, जिस प्रकार से मैं साइंस की प्रैक्टिस करवा रही हूँ। और कोशिश है कि मैथ की भी प्रैक्टिस मैं करवा रही हूँ, लगभग अभी 3 वीडियो ही आए हैं, मैं कोशिश करूँगी कि जल्द ही आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मैथ की भी प्रैक्टिस करवा सकूँ। और ईवीएस और साइंस तो मैं कंप्लीट पढ़ा ही चुकी हूँ। क्लास थर्ड बचा हुआ है क्योंकि वो बुक अपडेट हुई है तो वो भी मैं कंप्लीट पढ़ा दूंगी। और ईवीएस की जल्द ही प्रैक्टिस आपको मिलेगी और साइंस की प्रैक्टिस आपको मिल रही है। सात वीडियो आ चुके हैं, आज आठवां वीडियो आएगा। तो आप लोग यदि वीडियो नहीं देख रहे हैं तो देख लीजिए, अभी भी समय है, अभी भी समय है। जो भी प्लेलिस्ट मेरे चैनल पर बनी हुई है, यदि आप वो पढ़ लेते हैं तो जो सब्जेक्ट मैं पढ़ा रही हूँ उसमें आप अच्छे नंबर आसानी से प्राप्त कर लेंगे। जितना मैंने साइंस पढ़ाया है, यदि आप जितना मैंने पढ़ाया है पढ़ लेते हैं तो 25 प्लस यानी 25, 26, 27 इतने नंबर आप आसानी से ला लेंगे। और ईवीएस यदि आप पढ़ रहे हैं तब भी आप 25 से ऊपर ही नंबर प्राप्त करेंगे। या तो आपके 25 आ सकते हैं, 26 आ सकते हैं, क्योंकि सभी टॉपिक मैंने इंपॉर्टेंट पढ़ा दिए हैं, उसके बाहर आपका पेपर बन ही नहीं सकता। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और अपना ख्याल रखिए क्योंकि एग्जाम में अब कम ही समय है और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।